नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या समाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
cm Hemant की खतियानी जोहार यात्रा शुरू। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गुरुवार को गढ़वा पहुंच गए हैं। यहां से खतियानी जोहार यात्रा की शुरुआत करेंगे। इसके साथ ही पहले चरण में छह जिलों में यह यात्रा निकलेगी, जहां इन जिलों में विकास योजनाओं की समीक्षा भी की जाएगी। cm Hemant के साथ मंच पर मंत्री मिथिलेश ठाकुर, मंत्री बादल पत्रलेख, मंत्री सत्यानंद भोक्ता समेत कई अन्य लोग उपस्थित हैं। बता दें, मुख्यमंत्री किसी भी विभाग का औचक निरीक्षण कर सकते हैं। सीएम के आगमन को लेकर कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार की गई है। बता दें, सीएम हेमंत सोरेन आठ दिसंबर को गढ़वा से शुरुआत के बाद नौ दिसंबर को पलामू में, उसके बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बारह दिसंबर को गुमला, तेरह को लोहरदगा, पंद्रह को गोड्डा व सोलह को देवघर में होंगे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने खतियानी जोहार यात्रा को लेकर ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा है कि मां गढ़देवी की पावन धरती गढ़वा से आज खतियानी जोहार यात्रा की शुरुआत कर रहा हूं। इस दौरान संबंधित जिलों में चल रही विभिन्न योजनाओं, लोक कल्याणकारी योजनाओं आदि को लेकर जिला स्तरीय समीक्षा बैठक भी करूंगा। महिला कांग्रेस नेताओं ने फूका प्रदेश प्रभारी का पुतला। Jharkhand कांग्रेस में जिला अध्यक्षों के नाम की घोषणा के साथ ही विवादों का दौर जारी है। पहले पच्चीस संगठनिक जिलों में किसी अल्पसंख्यक को जगह नहीं मिलने से हंगामा मचा और बात प्रदेश अध्यक्ष के पुतला फूकने तक पहुंच गया। इसके बाद आनन फानन में कई जिला अध्यक्षों को बदल कर अल्पसंख्यक को जगह दी गई। वहीं कई अल्पसंख्यक को कार्यकारी जिला अध्यक्ष बनाया गया। अब जिला अध्यक्षों की सूची में महिलाओं को जगह नहीं मिलने से नाराज कांग्रेस महिलाओं ने प्रदेश कार्यालय में अविनाश पांडे और राजेश ठाकुर का पुतला फूका है। आक्रोशित महिलाओं ने कहा है कि महिलाओं की उपेक्षा स्वीकार नहीं और ये लड़ाई दिल्ली तक जाएगी। Jharkhand में बजट का चौवालीस फीसदी ही हो पाई खर्च। वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस का मूल बजट एक लाख एक हज़ार एक सौ एक करोड़ रुपए का था, जबकि पुनरीक्षित बजट एक लाख तीन हज़ार आठ सौ पैंतालीस करोड़ रुपए रहा। पुनरीक्षित बजट का चौवालीस हजार चार सौ साठ करोड़ रुपए यानी चौवालीस फीसदी राशि खर्च हो पाई है। सरकार के अधिकारी Jharkhand में विकास योजनाओं पर खर्च करने में कंजूसी बरत रही है। यह हम नहीं बल्कि राज्य सरकार के आंकड़े से पता चलता है। बता दें, पुनरीक्षित बजट एक लाख तीन हजार आठ सौ पैंतालीस करोड़ रुपए में योजना बजट उनसठ हजार चार सौ चौंसठ करोड़ और स्थापना बजट चौवालीस हजार तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए की है। योजना मद में सैंतीस प्रतिशत और स्थापना मद में वहीं वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में तीन पर फीसदी खर्च हुए हैं। लिंग परीक्षण के मुखबिर को मिलेगा एक लाख रुपए का इनाम। भ्रूण हत्या पर रोक लगाने के लिए चोरी छुपे लिंग परीक्षण करने वाले अल्ट्रासाउंड केंद्रों के खिलाफ जल्द ही स्वास्थ्य विभाग अभियान शुरू करेगा। राज्य में भ्रूण परीक्षण फिस्ट का पता बताने वाले व्यक्ति को एक लाख का इनाम दिया जाएगा। वहीं इनका नाम भी गुप्त रखा जाएगा। बता दें, P C and P N D T act को सख्ती से लागू कराने के लिए सभी सिविल सर्जन और कार्यपालक दंडाधिकारियों को प्रशिक्षण दिया गया है। अल्ट्रासाउंड और इमेजिंग सेंटर का निरीक्षण, कानूनी प्रक्रिया की भी जानकारी दी गई है।
Jharkhand पावर वर्कर्स यूनियन के लोग भूख हड़ताल पर। Jharkhand पावर वर्कर्स यूनियन अपनी मांगों के समर्थन में बुधवार से अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल पर बैठ गए हैं। बिजली बोर्ड मुख्यालय के समक्ष भूख हड़ताल पर कर्मचारियों के बैठ जाने से कहीं न कहीं बिजली सप्लाई पर प्रभाव पड़ने का आशंका है। इधर बिजली बोर्ड भूख हड़ताल कर रहे कर्मचारियों की किसी ने कोई सुध पहले दिन नहीं ली है, जिससे बिजली कर्मी खासे नाराज दिखे। बता दें, भूख हड़ताल पर बैठे पांच कर्मचारियों में संघ के अध्यक्ष आशीष कुमार, मनिंदर राणा, सुरेश हांसदा, राकेश कुमार रजक और उत्तम पासवान शामिल हैं। भूख हड़ताल पर बैठे पावर वर्कर ने सरकार पर वादा खिलाफी करने का आरोप लगाते हुए कहा है कि यदि यही रवैया रहा तो राज्य में बिजली व्यवस्था पूरी तरह ठप हो जाएगी। पंकज मिश्रा के रातों की नींद उड़ी, बेचैनी में कटती है रात। साहेबगंज में हुए एक हजार करोड़ रुपए के अवैध खनन और मनी लॉन्ड्रिंग केस के आरोपी पंकज मिश्रा की रातों की नींद उड़ी हुई है। सी I P में इलाजरत पंकज मिश्रा के बारे में मिली नई जानकारी के मुताबिक पंकज मिश्रा को रात को नींद नहीं आती है, वो बेचैन रहते हैं। बता दें, रिम्स में पंकज मिश्रा का इलाज कर रहे डॉक्टरों ने कहा था कि पंकज मिश्रा को नशे की लत है। डॉक्टरों ने बताया था कि पंकज मिश्रा को दर्द निवारक और बेहोशी की दवा फोर्टविन का सेवन करने की आदत है, वो इसका इंजेक्शन लेते रहे हैं। पैंक्रियाटिक्स की शिकायत पर रिम्स में भर्ती कराए गए पंकज मिश्रा का इलाज अब सी I P में नशा मुक्ति केंद्र में किया जा रहा है। हाड़ कांपने वाली ठंड में जमीन पर रिम्स में हो रहा इलाज। राज्य के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल रिम्स में कपकपाती ठंड में जमीन पर इलाज हो रहा है। बेड नहीं होने पर रिम्स प्रबंधन ने गलियारे में इलाज की व्यवस्था की है, पर न्यूरो सर्जरी वार्ड में भर्ती मरीज जितनी अपनी बीमारी से परेशान नहीं है, उससे अधिक परेशान ठंड से हैं। बता दें, इस वार्ड में एक सौ सत्तर से अधिक मरीजों को बेड नसीब नहीं हो पाया है। इनका इलाज गलियारे में जमीन पर चल रहा है, जहां ठंडी हवाएं जानलेवा बनी हुई है। मरीजों ने गलियारे की खुली जगह में बेड पर बिछाने के लिए मिलने वाली सिंगल यूज बेडशीट बांध रखी है। गिरिडीह में जमीन के अंदर से ए टी एम मशीन बरामद। गिरिडीह में ग्रामीणों की सूचना पर बगोदर पुलिस ने बुधवार देर रात में जमीन के अंदर गाड़ कर रखे गए एक मशीन को बरामद किया है। जे सी बी से खुदाई के बाद मशीन को जमीन के अंदर से निकाला जा सका है। बता दें, बगोदर थाना क्षेत्र के डोरियो पहाड़ी के पास जमीन के अंदर मशीन को गाड़ कर रखा गया था। फिलहाल पुलिस भी मशीन के बारे में विशेष जानकारी नहीं दे पा रही है। जी टी रोड से लगभग तीन सौ मीटर की दूरी पर जमीन के अंदर मशीन गड़ी हुई थी। परीक्षा पे चर्चा में भाग लेने के लिए करें रजिस्ट्रेशन। परीक्षा पे चर्चा के छठे संस्करण की घोषणा कर दी गई है। नई दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में जनवरी दो हज़ार तेईस में इसका आयोजन होगा। इसमें देश भर से चुने गए विद्यार्थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ बातचीत करेंगे।
कार्यक्रम में प्रधानमंत्री बोर्ड परीक्षा से पूर्व विद्यार्थियों को तनाव मुक्त रखने की सीख देंगे। साथ ही शिक्षा और करियर से जुड़े सवाल पर विद्यार्थियों का मार्गदर्शन भी करेंगे। कार्यक्रम में बच्चों के अभिभावकों और शिक्षकों से भी वार्ता होगी, जहां बच्चों के सपने और लक्ष्य को पूरा करने की संभावनाओं पर भी सलाह दी जाएगी। जे S S C C G L अभ्यर्थियों को अंतिम मौका। Jharkhand सामान्य योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा दो हज़ार इक्कीस के इक्यावन सौ छियासठ अभ्यर्थियों को फोटो व हस्ताक्षर अपलोड करने का अंतिम अवसर मिला है। उक्त अभ्यर्थियों को सोलह दिसंबर की मध्यरात्रि तक फोटो व हस्ताक्षर अपलोड करने का निर्देश दिया गया है। बता दें, Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की अधिकृत वेबसाइट पर लिंक उपलब्ध रहेगा। फोटो व हस्ताक्षर अपलोड करने के बाद संतुष्ट होने पर अभ्यर्थी अपने आवेदन पत्र का प्रिंट आउट प्राप्त कर लेंगे, ताकि भविष्य में काम आ सके। फोटो व हस्ताक्षर अपलोड नहीं करने वाले अभ्यर्थियों को परीक्षा में शामिल होने के लिए आयोग द्वारा प्रवेश पत्र जारी नहीं किया जाएगा। Jharkhand के शिक्षक स्कूल अवधि में अन्य कार्य के लिए नहीं जाएंगे बाहर। Jharkhand के सरकारी विद्यालय के शिक्षक अब विद्यालय अवधि में किसी प्रकार का रिपोर्ट जमा करने या किसी अन्य कार्य के लिए बाहर नहीं जाएंगे। शिक्षकों को अब किसी कार्य को लेकर प्रखंड या जिला कार्यालय नहीं जाना होगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने इस संबंध में सभी जिला के जिला शिक्षा पदाधिकारी व जिला शिक्षा अधीक्षक को निर्देश दिया है। जिलों को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि प्रति माह होने वाली गुरु गोष्ठी के अलावा प्रखंड कार्यालय नहीं जाएंगे। कार्यालय जाना यदि आवश्यक हो तो इसकी पहले अनुमति लेने को कहा गया है। सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी, जिला शिक्षा अधीक्षक, प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी को नियमित रूप से विद्यालय का निरीक्षण करने को कहा गया है। साइबर अपराधियों ने कई जिलों के डी एस ओ का लॉगिन किया है। देवघर जिले में डी एस ओ का लॉगिन हैक कर बी एस ओ लॉगिन बनाकर राशन कार्ड जारी करने के मामले के खुलासे के बाद दूसरे जिलों से भी ऐसे मामले सामने आए हैं। साइबर अपराधियों ने देवघर के अलावा हजारीबाग एवं गिरिडीह डी एस ओ का लॉगिन भी हैक कर भारी मात्रा में ग्रीन राशन कार्ड को पी एच एच में बदल दिया। इसके बाद राज्य मुख्यालय की ओर से सभी जिलों के डी एस ओ के लॉगिन को बंद कर दिया गया। साइबर अपराधियों ने गिरिडीह में पच्चीस सौ और हजारीबाग में एक हज़ार चौदह ग्रीन राशन कार्ड को पी एच एच में तब्दील कर दिया है, जबकि राज्य भर में पी एच एच बनना अभी बंद है। फिलहाल राज्य भर में नए राशन कार्ड बनाने का काम भी बंद हो गया है। Jharkhand में फिर गिरेगा पारा। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद की माने तो बंगाल की खाड़ी में बन रहे निम्न दबाव व इससे उठे चक्रवात के तमिलनाडु में टकराने पर आठ दिसंबर की रात Jharkhand के कई इलाकों में बादल छाएंगे। इससे आठ, नौ व दस दिसंबर को Jharkhand के मौसम में बदलाव का अनुमान है। नौ दिसंबर की सुबह में कोहरा छाया रहेगा और हवा चलने से ठंड बढ़ेगी। बादल के चलते रात में न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की बढ़ोतरी हो सकती है, लेकिन उत्तर भारत में हो रही बर्फबारी से ग्यारह दिसंबर से Jharkhand में और पारा गिरने की संभावना है। इससे Jharkhand में शीतलहर चल सकती है। धन्यवाद।